सही में, सैमसंग का तारीफ दील से आ रहा है, तारीफ करूंगा मैं, और क्या फोन इस बार निकाला है सैमसंग ने, सैमसंग गैलक्सी M30S, अब इस फोन का प्राइस तो 13,999 है, और ये फोन आपको एमजॉन पे 1000 रुपीज कैजबेक मिलेगा, प्री पेड ओरर में, और उसके देख लेना, और हाँ, इस बार मैं आपको थोरा सा डिफरेंट कलर का थोरा सा रिव्यू दूँगा, ये देखिए, ये कलर भी काफी खास लग रहा है, अब इस वीडियो में, मैं सैमसंग गैलक्सी M30S से लिडेटेड आपने जितने भी क्वेस्चिन किये हैं, वो बाला आ आपके साथ सेयर करूंगा, और अपनी इतना प्यार दिया मेरे अन्बॉक्सिंग वीडियो में धन्यवाद, और बहुत सरी यूट्यूबर्स ऐसा भी है, कह रहे हैं कि भाईया, इसमें 6000 इमिज बैटरी नहीं है, फेक हैं, क्या ये सही हैं, और और भी बहुत सरी यूट्य आप देडि, शुरू करी, ताहतरी, शुरू करी, टाहतरी, सेम्सों गालक्सी M30S, फेक बैटरी, 6000 इमिज बैटरी, फेक, हाथ, कौन कहा है ऐसा, साथ, साम्सूं गालक्सी M30S, फेक 48 मिगापिक्सल कैमरा, हाथ, अरे भाई कौन कहता है ये और जो कहता है भाई दिमाग ठीक है ना बाया चलिए पहले इसी question से मैं start करता हूँ Samsung Galaxy M30s अभी ये जो phone है ये मैं तक्रीबन दो दिन से यूज़ कर रहा हूँ काफी खास लगा मुझे ये phone 48MP fake नहीं दोस्तो अब ऐसा एक brand जिसका नाम बहुत अच्चा है वो ऐसा काम नहीं कर सकता है 48MP के लिए अलग से आपको एक वहाँ पर option मिलता है आप उससे click करो आपको बहुत बढ़िया clarity मिलेगा इसका camera review तुम्हें बहुत जद लियाओंगा दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा भाया ये जो phone है ना M30S काफी मुझे गजब का लगा तो 48MP camera वो सही दिया गया है चलिए अब आप में से बहुत सर लोग ये भी question के हो इसमें कौन सा sensor दिया गया है इसमें Samsung के GM1 sensor वो यहाँ पर दिया गया है ब्रैंड इसके बारे में बात नहीं कर रहा है अब आपका जो question है जो Sony IMX586 sensor और इसमें जो sensor है Samsung GM1 sensor क्या सही है एक है नहीं 586 थोड़ा सा आपको अच्छा मिलेगा पर इसका मतलब ये नहीं भाया ये sensor अच्छा नहीं है ये sensor भी काफी अच्छा है और सेम सेंसर आपको मिलता है Redmi Note 7S में तो clarity मुझे काफी अच्छा लगा फेक 6000 इमिज बैटरी भाया ये बहुत सारे YouTuber क्यों कह रहे हो आप जानते हो इसका weight distribution काफी अच्छा है अब 6000 इमिज बैटरी होने के बाद भी ये phone बहुत लाइट वैट है अब यह 6000 इमिज नहीं है या तो 4000 या तो 4500 इमिज बैटरी दिया गया है भाया इन जो ये जो लोग कहते है न इसमें 6000 इमिज बैटरी ही है और इसका बैटरी वैक अप वो तो मैं आगे जाके आपको बोलूँगा और इसका weight distribution मुझे काफी अच्छ लगा हां Samsung ने इस बार क्या गया है आपका नेक्स सवाल है इसमें डिस या जो बिल्ट कॉर्टी मिलता है ये कैसा है भाया ये पॉली कार्बोनेट का बनाया गया है मैंने मेरे unboxing वीडियो में कहा था जब वाइट कलर का unboxing क्या था यहां पे थोड़ा सा क्रीकी साउंड मिलता है देखने को I'm getting surprised इस फोन म में मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लेम हुआ था और वो बहुत साउंड दे रहा था साइड में तो ये इसमें नहीं है तो मैं ये कह सकता हूँ क्रीकी साउंड आपको नहीं मिलेगा बिल्ट कॉर्टी काफी अच्छा है और इसका जो प्लास्टिक दिया गया है थोड़ा सा पर देखिए प्राइज भी तो आपको देखना चाहिए आपके दिमाग में ये भी रखना चाहिए पर इसका बील्ट कॉल्टी काफी अच्छा लगा ग्राडियन कलर्स भी मुझे काफी अच्छा लगा वाइट कलर के साथ मत जाईए वो अच्छा नहीं है आप या तो ओप के पास कीज है या कोईन से उससे तो यहां पर स्कैचेज आने का बहुत जादा चांसेस हैं और यहां पर आपको जो छोटी-छोटी सैंड होता है ना उसके तरह यहां पर आपको ग्लिटरिंग देखने को मिलेगा तो यह काफी अच्छ लगा पर हाँ इसका केस जरूर यू बहुत ही अच्छ लगता है हलो गजप का चले इसके बाद आपका नेक्स जो सवाल है इसका डिस्प्रे काइसा है देखे मैंने रियल्मी एक्स्टी यूज़ क्या है इसका भी आन्बॉक्सिंग रिव्यू मेरे चैनल पर है और इसका यारी सैमसंग ग्यालक्सी मेरे चैनल और बहुत अच्छा है और यहां पे आपको गजप का फिलिंग मिलेगा इन डिस्प्ले से वह रियल्टी से भी जादा अच्छा है तो यहां पर मैं यही कहूंगा डिस्प्ले काफी गजप का है अब यहां पर कोई glass protection है क्या आपका next question नहीं भईया यहाँ पर Corning Gorilla Glass जैसा कोई protection तो नहीं है पर हाँ dragon है य्याँ धागन का tail है मैं यहाँ भात करा हूँ dragon trail का protection यहाँ पर दिया गया है अगर आप compare करोगे Corning Gorilla Glass के साथ dragon tail का तो यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आता है डागन टेल, उतना भी फेमास नहीं है, चाइना प्रोडक्स में ये यूज़ किया जाता है, पर हाँ एक्टिस दिया गया है, पर आप जरूर इसमें एक जो प्रोडेक्टिव फिल्म होता है, ग्लास प्रोडेक्टर होता है, उसका यूज़ कीजिएगा, और हाँ, यहाँ पर जो फिंगर्टिस कैनन में एक टेक्टाइल फिडबैक होना चाहिए, हट्टिक फिडबैक्ट वो नहीं है, वो मुझे अच्छा नहीं लगता है, अब फेस अनलोग भी काफी बढ़िया है, और लो लाइट में भी आपको फेस अनलोग काफी बढ़िया थ्रू एक फोन काफी बढ़िया है, आपको डिजिटल डॉल्वी सराउंड साउंड का आपको फीचर्स मिलता है, वो अगर ओन करते हो ना तो जग घुम जाएगा, काफी अच्छा लगा मुझे, तो साउंड कॉलिटी में भी कोई प्रॉब्लेम नहीं है, अब यहाँ पे जो इसका बैटरी बैकप कैसा है, 6000 इमिज बैटरी आपको यहाँ पे दो दिन का बैटरी बैकप दे देगा, अगर आप एक नॉर्माल यूजर हो, अगर आप एक हेवी यूजर हो, तो देर दिन का बैटरी बैकप दे देगा, आठ घंटे का स्क्रीन ओन टाइम मिल रहा है, PUBG अगर आप खेलते हो काफी गजब का आपको हैसास मिलेगा बैटरी से तो यहाँ पे बैटरी से लेटर कोई भी अगर आपके मन में दुविदा हैं डाउट हैं भाई निकाल लो क्योंके बैटरी जरूर अच्छा है अब चार्जिंग में कितना समय लगता हैं देखिए यहाँ पे फास्ट चार्जर आपको बॉक्स में 15 वाट का मिलेगा और 15 वाट के चार्जर से अगर आप चार्ज करते हों आपके सैमसंग कर आप सेंथर टेस को तो तक्रिवन आपको मिलेगा जो टाइम मिलता है वो 2.5 गंटा और उससे आपको फास्ट नहीं मिलेगा तो 2.5 गंटे लगता है इस पोन को चार्ज होने में तो यह नॉर्माल है वाईया ठीक हैं इस प्राइस के हिसाब से यूएसबी टाइप सी आपको मिलता है और यहां पर और एक बरिया चीज आपने मुझे कमेंट्स के हो नोटिफिकेशन एडी लाइट है जो सामसंग गलक्सी M30S में नहीं है नोटिफिकेशन एडी लाइट आपको दूर दूर तक देखने को नहीं मिलेगा पर इसका भी आपको दूविदा नहीं होगा क्योंकि इसमें सुपर आमोलेट डिस्प्रे मिलता है आपको मिल जाएगा कोई भी नोटिफिकेशन या कॉल या एसमेस या वाटसाप में मेसेज फेस्बूप मेसेंजर का कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो तुरंट से स्क्रीन अन हो जाता है और यहाँ पर आपको नोटिफाइ कर देता है और यहाँ पर always on display, raise to wake up, double tap to wake up इस तरह का features मिलता है और always on display में आपको बहुत तरीके का clock मिलता है, animation मिलता है जिसको आप अच्छे से use भी कर सकते हो तो यहाँ पर मुझे काफी अच्छा लगा यहाँ पर आपको डार्क मोड देखने को मिलता है जो मेरे जिसाब से काफी बढ़िया है और डार्क मोड और और अलेज ओन डिस्प्लेई क्या बात हैं जो ब्लैक है वो काफी अच्छे तरीके साब उबर के आता है और बैक्टरी बैकाप भी काफी अच्छा लगता है चलिए इसके बाद आपका जो नेक्स क्वेस्टिन बाया यहाँ पर पर्फोर्मेंस कैसा है आप जानते हो सामसुंग गलक्सी M30S में आपको देखने को मिलता है 665 के साथ आप यहाँ पर कंपेर कर सकते हो हाँ उससे काफी बढ़िया है 665 से और अगर आप PUBG खेलते हो तो आपको फूल HD में आप खेल पाओगे HDR में खेल पाओगे पर HDR में आप नहीं खेलो और अब ऐसे क्यों हो रहा है क्योंकि देखे वाई इन जो Xiaomi का Mi A3 है इस पे तो आप HD में नहीं खेल सकते हो बैलांस में लो में पर यहाँ पे आपको HDR का उप्शन मिलता है Samsung ने फिर से यहाँ पे जादू किया और यहाँ पे आपको HD में जो फूल HD में जो गेमिंग के आहसास में लेगा वो काफी अच्छ लगेगा और मैं तो जरूर इसका PUBG गेमिंग का जो रिव्यू वो भी लेके आऊंगा तो जो परफॉर्फॉर्मेंस है डे-to-day उसेज है आपका जो यहाँ पे जो आप उपे निग है जो एनिमेशन है वो आपको काफी बढ़िया लगेगा क्या सामसंग गाक्सी M30S चार्जिंग के समय और गेमिंग के समय हीट होता है नहीं होता है अब चार्जिंग मैंने यहाँ पे 0-100% किया पर हीट एक नहीं हुआ और यहाँ पे अगर आप गेमिंग खेलते हो तो हलका सा क्यामर के पास में यहाँ थोड़ा सा हीट होता है पर वो नॉर्माल है हर एक फोन में यह होता है तो वो भाई डाउट भी निकाल दो अब यहाँ पे आपको वाइडवाइन का सपोर्ट मिलता है यानि अगर आप आमजोन प्राइम या निट्फिक्स में कोई वीडियो देख रहे हो स्ट्रिमिंग कर रहे हो तो यहाँ पे आपको फूल एजडी में कंटेंट देखने को मिल जाएगा डिस्पे क्वार्टी काफी अच्छा है तो कुछ इस तरह का आपका कमेंट्स था सामसंग गैलक्सी M30s को लेकर उमीद करता हूँ आपका हर एक डाउट्स यहाँ पे क्लियर हो चुका है तो यह फोन के आपको लेना चाहिए मैं तो यही कहूंगा जो यहाँ पे डेडिकेर का लगा फुल रिव्यू इसका जो प्राउज और कॉंस इसका टिप्स और ट्रेक्स कामरा रिव्यू गेमिंग रिवू हर एक चीज़ यहाँ पे आजाएगा